तो दोस्तों ये वीडियो आप सभी के लिए पिछले 24 घंटे में क्या मार्केट में हुआ, पूरी क्रिप्टो मार्केट को यहाँ पर मैं आप बताने की कोशिश करूंगा। वीडियो आपको जरूर पसंद आएगा। अब bitcoin दोस्तों आप सभी को पता है कि भाई यहाँ पर चालीस हज़ार दो सौ डॉलर यहाँ पर आज फिलहाल किस में पर चल रहा है। bitcoin अड़तीस से उनतालीस हज़ार की प्राइस रेंज में यहाँ पर घूम रहा था, लेकिन यहाँ पर अभी फिलहाल मिली-जुली सरकार यहाँ पर देखने को मिल रही है, क्योंकि bitcoin, Ethereum, BNB, XRP ये थोड़ा सा रेडिश है, देखिए दिख ही रहा होगा आपको। बाकी Solana, Tron, dot, Leo, Shib, ICP, XLM, OKB, तो इस तरह से काफ़ी जो कॉइन्स है वो यहाँ पर आपको रेड में दिखाई दे रहे हैं, लेकिन कुछ यहाँ पर आपको ग्रीन में भी दिखाई दे रहे हैं। तो क्योंकि bitcoin एक साथ अगर ऊपर जाएगा तो भाई तब भी जो ऑल्ट कॉइन्स मार्केट है वो भी नीचे जाएगी, और अगर bitcoin एक साथ नीचे जाएगा तब तो यानी शूट के साथ में एक तेजी के साथ में अगर ऊपर या नीचे जाएगा तो ऑल्ट कॉइन्स ब्लीड करते हैं, ये आपको ज़रूर पता होना चाहिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि भाई यहाँ पर की योंग जू जो कि यहाँ पर एक ऑन चेन डेटा एनालिस्ट हैं, उनका यहाँ पर क्या कहना है। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि यहाँ पर ग्रे स्केल का मार्केट के ऊपर बहुत बड़ा प्रेशर है और ग्रे स्केल यहाँ पर लगातार अपनी जो फंडिंग है उसे यहाँ पर सेल कर रहा है, यानी कि अपने जो बिटकॉइंस है यहाँ पर उसे सेल कर रहा है। लेकिन की यंग जू को यहाँ पर कहना है क्योंकि ये ऑन चेन डाटा यानी कि जो ऑल ओवर द फ्लो आप डाटा उसका ब्लॉकचेन्स का आप कह सकते हैं, उन सभी को एक साथ मिला करके और उनका डाटा एनालिस्ट करते हैं कि यहाँ पर मार्केट में हालांकि चल क्या रहा है। तो BTC falls due to derivative market selling, तो उनका भाई ये कहना है कि यहाँ पर केवल जीबीटीसी यानी ग्रे स्केल के जो स्पॉट ईटीएफ में वहाँ पर जो बिटकॉइंस बेचे जा रहे हैं उसी का प्रेशर नहीं है, डेरिवेटिव मार्केट का भी यहाँ पर बहुत बड़ा प्रेशर है, जिसकी वजह से bitcoin यहाँ पर सर्वाइव नहीं कर पा रहा है। OTC markets are very active, जो ओटीसी मार्केट्स है वो बहुत एक्टिव है, बट नो प्राइस इंपैक्ट, वो प्राइस इंपैक्ट नहीं हो रहा है क्योंकि डेरिवेटिव मार्केट में Selling Pressure ज़्यादा है। अब नेक्स्ट दोस्तों हम बात कर लेते हैं एरिक की। एरिक ने दोस्तों यहाँ पर एक डाटा यहाँ पर दिया है जिसमें GBTC volume going down again today. तो वो भाई साहब यहाँ पर आप सभी को पता है कि ग्रे स्केल, एफटीएक्स और माउंट गॉक्स का भी यहाँ पर नाम आ रहा है कि अब तो वो भी अपना जो फंडिंग है वो यहाँ पर, क्योंकि उन्हें bitcoin को बेचना है और आने वाले दो से तीन महीने में लगभग दो लाख btc के आसपास उन्हें सेल करने हैं, और जब वो सेल करेंगे तभी वहां पर वो फीस को फिर वो दे पाएंगे। अभी मार्केट में कहा जा रहा है कि यहाँ पर bitcoin में लगातार जीबीटीसी का जो वॉल्यूम है वो यहाँ पर डाउन हो रहा है, वो उन्होंने यहाँ पर डाटा दिया है कि यहाँ पर आठ जनवरी से लेकर के आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर डेली वैल्यू जो ट्रेडिंग की है वो यहाँ पर कम होती चली गई। और फिलहाल के समय पर आप सभी को पता होगा कि यहाँ पर ग्रे स्केल में जो फीस है वो भी एक बहुत बड़ा उनके लिए नुकसान का सौदा बना हुआ है। वीडियो को आप सबसे पहले लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, दो सौ लाइक का सिर्फ टारगेट है। वीडियो आपको यहाँ पर सारी सारी पिछले चौबीस से अड़तालीस घंटे में क्या क्रिप्टो मार्केट में जर्नी हुई है वो यहाँ पर आपको मैं बताने वाला हूँ।
दोस्तों आप सभी को पता होगा कि ग्रे स्केल अपना जो स्पॉट ईटीएफ उसने अप्रूव हुआ है, उसमें उसका नाम भी है और यहाँ पर एक फीस का मुद्दा उसका बना हुआ है कि यहाँ पर अगर ज़्यादा फीस भाई मार्केट में जो नए ट्रेडर आ रहे हैं अगर उन्हें देनी पड़ जाएगी तो यहाँ पर वो अगर कोई कम फीस ले रहा है उसके पास में जाना पसंद करेंगे। तो यही चीज़ ग्रे स्केल के लिए बहुत बड़ा नुकसान का सौदा है, जिसकी वजह से उसे यहाँ पर मार्केट में अपने जो बिटकॉइंस है उन्हें लगातार सेल आउट करना पड़ रहा है। ये डाटा है, इसी वजह से मैंने आप सभी को अब दिखाया कि भाई यहाँ पर जो btc का इनफ्लो है to exchanges in the last days are एक लाख एक हजार btc का दोस्तों यहाँ पर इनफ्लो रहा है और लगातार यहाँ पर जो इनफ्लो है वो किस तरह से अप एंड डाउन हो रहा है और किस तरह से बिलियंस ऑफ डॉलर के बिटकॉइंस यहाँ पर कभी आ रहे हैं, कभी जा रहे हैं, कभी आ रहे हैं, कभी जा रहे हैं, इस तरह से मार्केट में ये प्रेशर देखने को मिल रहा है। अब दोस्तों ऑल्ट लेयर के रिगार्डिंग ऑलरेडी यहाँ पर Binance ने ट्वीट कर ही दिया है। अब ऑल्ट लेयर का कहना है कि भाई यहाँ पर हमारे जो एनएफटी होल्डर्स हैं उन्हें हम यहाँ पर 35% देने वाले हैं। नेक्स्ट दोस्तों ईगन लेयर के रिगार्डिंग ऑलरेडी मैंने वीडियो भी बनाया था कि भाई उनका भी यहाँ पर जो स्टेकिंग है वो यहाँ पर जो परसेंटेज है वो 13% का यहाँ पर ऑल्ट लेयर ने रखा है। इसी तरह से सेलेसिया है, यहाँ पर उससे भी 9.9% के आसपास का स्टेक मिलेगा। अब दोस्तों यहाँ पर आप सभी को पता है कि bitcoin का ईटीएफ तो देखो अप्रूव हो गया। अब bitcoin का ETF अप्रूव होने के बाद में बारी आती है यहाँ पर Ethereum की। अब जो ग्लोबल चांसेस हैं, जो ग्लोबल लोग अब जो बात कर रहे हैं कि भाई यहाँ पर फुल स्केल में ग्लोबली यहाँ पर किस तरह से बात होगी और जो इस Ethereum का स्पॉट ETF है वो कैसे अप्रूव होगा। अब उसके जो चांसेस है आप सभी को पता है, अगर bitcoin आप सभी को पता है मदर करेंसी है, bitcoin के बाद में अगर नंबर आता है तो वो आता है भाई यहाँ पर Ethereum का। अगर bitcoin का अप्रूव हो गया तो यहाँ पर चांसेस हैं यहाँ पर Ethereum का भी अप्रूव हो जाएगा। अब यहाँ पर Ethereum का प्राइस में शूट अप इसी वजह से देखने को मिल रहा है क्योंकि आने वाले समय में जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी पहली पसंद bitcoin के बाद में जो बनेगा वो यहाँ पर Ethereum और उसके बाद में रिपल बनने वाला है। नेक्स्ट दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कनाडा का रिगार्डिंग कि कनाडा में जस्टिन ट्रूडो ने यहाँ पर क्या कहा है। भाई जस्टिन ट्रूडो यानी कैनेडियन गवर्नमेंट है, अब यहाँ पर कुछ दिन पहले ट्रक ड्राइवरों की कुछ हड़ताल हुई थी, लेकिन ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल के बाद में उन्हें यहाँ पर bitcoin फंडिंग हुआ। bitcoin फंडिंग को लेकर के यहाँ पर जो उनकी गवर्नमेंट है वो उन्होंने कहा कि भाई इस तरह से bitcoin में अगर फंडिंग होगी तो हम उसे यहाँ पर बैन करेंगे, यानी कि इस तरह से फंडिंग नहीं हो सकती है, जो कि अच्छी बात है क्योंकि कनाडा में bitcoin हो या ऑल्ट कॉइन्स हो, जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए काफ़ी अच्छे रूल्स हैं। इंडिया की तरह रूल्स नहीं है कि थर्टी परसेंट का यहाँ पर आपको फीस वगैरह देना है, चाहे आप प्रॉफिट में हो या लॉस में हो। नेक्स्ट दोस्तों एसईसी के रिगार्डिंग और रिपल के रिगार्डिंग आप सभी को पता है कि केस यहाँ पर चल रहा है। अब एसईसी कह रहा है कि भाई रिपल की जो फाइनेंशियल टीम है उन्हें यहाँ पर रिपल के ऑडिटेड फाइनेंशियल डॉक्यूमेंट्स है वो आपको प्रोवाइड कराने होंगे, अदरवाइज यहाँ पर आप फिर प्रेशर में आएंगे, यानी कि मुसीबत में आ सकते हैं। तो भाई एसईसी का प्रेशर है रिपल के ऊपर, क्योंकि रिपल भी आने वाले समय में Ethereum के बाद में जो इन्वेस्टर्स की पसंद बनने की जो चांसेस है वो यहाँ पर रिपल के ही हैं। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट आप ज़रूर कीजिएगा। Thank you. कल फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में सारी की सारी अपडेट्स के साथ।